जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः। गुरुः साक्षात परम ब्रह्म, तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनी वंदनी प्रातः स्मरणी परम पूजनी गुरुदेव के चरणों में बारंबार वंदन कर आरंभ करते हैं। जो भी व्यक्ति है और उसके जीवन में जो समस्या आई है, उसके कारण कई हो सकते हैं। जो उसका कॉज है, रूट कॉज है उसकी समस्या का, वो व्यापक है, वो व्यापक है, कई सारे हो सकते हैं। सभी समस्याओं का कारण vastu हो ये जरूरी नहीं है, नहीं है। और व्यक्ति अपने पास आया है उसकी समस्या लेके और अपन उसका निराकरण करना चाहते हैं, तो सबसे पहले ये देखना चाहिए कि वह समस्या vastu से संबंधित है या नहीं है। उसकी जो समस्या का मूलभूत कारण है, क्या वो vastu है, ये हमको डिस्टिंग्विश करते आना चाहिए या करना चाहिए। जैसे मान लो एक उदाहरण देखो कि एक व्यक्ति, उसको सरदर्द है, उसके सिर में दर्द हो रहा है। अब वो सरदर्द के कई कारण हो सकते हैं। वो भूखा है, दो दिन से तीन दिन से खाया नहीं है, इसलिए सरदर्द है। बहुत ज़्यादा शोरगुल में रहता है, इसलिए भी हो सकता है। कोई व्यक्ति है, वो दो दिन से तीन दिन से सोया नहीं है, नींद पूरी नहीं हुई है, तो उसको हेडेक हो सकता है। और कभी-कभी यदि वो आँख है, उसमें कोई चश्मा लगना चाहिए, नेत्र में कोई विकार है, दृष्टि में कोई विकार है और उसके कारण उसको प्रॉपर ठीक तरह से दिखाई नहीं देखता और चश्मा नहीं लगाता है, तो भी सरदर्द हो सकता है। तो सरदर्द के अनेकानेक कारण हो सकते हैं। तो यदि हमें सरदर्द परमानेंटली ठीक करना है, उस दर्द को दूर करना है, तो हमें सबसे पहले उसके कारण का पता होना चाहिए कि उस सरदर्द हो क्यों रहा है। ठीक इसी तरह जब कोई क्लाइंट कह लो, यजमान कह लो, व्यक्ति कह लो, जातक कह लो ज्योतिष की भाषा में, अपने पास आता है और वो उसकी कोई समस्या है, office से रिलेटेड है, factory की है, industry की है, घर की है, स्वयं की ग्रोथ की है, वो दिशा ज्ञान प्राप्त करना चाहता है, अपनी समस्या को दूर करना चाहता है, तो उसके कई कारण हो सकते हैं। उसकी जो समस्या है vastu के कारण भी हो सकती है। vastu में भी जैसे यदि अपन घर की बात करें तो उसका जो प्रीमाइसेस है, उसकी जो सीमा है, जिस सीमा में वो रहता है, उसके अंदर हो सकती है और vastu में उसके बाहर भी हो सकती है। उसका जो प्लॉट है उसकी वेसिनिटी कैसी है, सराउंडिंग कैसी है, आसपास कैसे लोग रहते हैं, उसकी लोकेशन क्या है, इत्यादि। तो डिफेक्ट्स जो हैं वो vastu में इंटरनल हो सकते हैं, एक्सटर्नल हो सकते हैं। अपन ये सारे डिफेक्ट्स को जो इंटरनल और एक्सटर्नल हैं इनकी चर्चा करने वाले हैं। जो इंटरनल डिफेक्ट्स हैं वो स्ट्रक्चर से रिलेटेड हो सकते हैं। कोई दीवार है, कोई टूटी है, फूटी है, झुकी है, कॉलम है, बीम है, लेंटल है, विंडोज़ हैं, स्ट्रक्चरल उनमें डिफेक्ट्स हो सकता है, उनकी अपन चर्चा करेंगे। कोई स्टेप्स है, सीढ़ी है, उसमें डिफेक्ट्स हो सकता है, राइजर है उसमें हो सकता है, ट्रेंड भी हो सकता है। तो हमको ये देखना होगा कि वो समस्या vastu के इंटरनल जो कारण है, स्ट्रक्चरल जो कारण है, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जो रीजंस हो सकते हैं, क्या वो हैं उसकी समस्या उसके कारण है क्या, या नॉन स्ट्रक्चरल नॉन कंस्ट्रक्शनल जो डिफेक्ट्स होते हैं उनके कारण है। इनको अपन विस्तार से देखेंगे। vastu के अंदर अपन ये देखेंगे कि इंटरनल है, एक्सटर्नल है, स्ट्रक्चरल है, कंस्ट्रक्शनल है, कौन सी प्रॉब्लम है। उसके जीवन में समस्या ज्योतिष के कारण भी हो सकती है, कोई महादशा है, अंतर्दशा है, ग्रह है, नक्षत्र है। vastu की दृष्टि से कहें तो कोई कार्य उसने शुभ मुहूर्त में किया है, नहीं किया है, ये सब देखते आना चाहिए। एज ए vastu कंसल्टेंट अपने को ये मालूम होना चाहिए कि क्या उसके जीवन में जो समस्या आई है वो एस्ट्रोलॉजी के कारण तो नहीं है, और हम यदि हल उसका vastu में करेंगे तो रिजल्ट आने में बहुत समय लगेगा। इसी तरह उसका आहार है, विहार है, दिनचर्या है, फूड हैबिट्स हैं, उसके बारे में जानकारी होना चाहिए। आजकल जैसे ट्रेंड चला है कि भाई वो ऐसा बीमारी हो गई, घातक, खतरनाक, कैंसर मान लो इत्यादि, तो कह दिया तुम्हारे यहाँ वो फलानी दिशा में ऐसा ऐसा है, पानी की टंकी है, कुछ है, उसके कारण ये हो गया। ऐसा नहीं है। फूड हैबिट का भी बहुत बड़ा रोल है। जो इस समय आहार की अशुद्धि चल रही है, भोजन की अशुद्धि चल रही है, दिनचर्या की जो दिक्कतें हैं, हम नहीं उसको फॉलो करते हैं प्रॉपर, वो भी रोग का कारण हो सकता है या होता है। जो फूड है, जो पानी है, जो भोजन है, वो कितना शुद्ध है, तो इससे और भी ध्यान जाना चाहिए। कई बार समस्याओं का कारण सामाजिक होता है, फ्रेंड सर्कल होता है, किस प्रकार के आप सीरियल्स देखते हैं, मूवी देखते हैं, इंटरनेट यूज़ करते हैं, फ्रेंड सर्कल कैसा है, उठना बैठना किन लोगों में है, सोशल आप कहाँ स्थित हो, सामाजिक रूप से आप कैसे हो, आर्थिक भी हो सकता है, सोर्स ऑफ इनकम कैसा है, आर्थिक स्थिति कैसी है। कई समस्याएं मानसिक भी हो सकती हैं। बहुत ज़्यादा अटैचमेंट है, इमोशनल है, इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, उसके कारण भी कंसल्टेंसी में ये देखा गया, पाया गया कि अनेक प्रकार की समस्याएं हो सकती है। स्पिरिचुअल भी है, अटैचमेंट है, नॉन अटैचमेंट है, चीज़ों से कैसे देखना समझना।
बौद्धिक भी हो सकती है। कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा बुद्धिजीवी नहीं है, उसकी बुद्धि जो है, इंटेलेक्ट है, वो उतनी शार्प नहीं है, तो और वो कोई ऐसे कार्य में लगा है जिसमें बुद्धि की आवश्यकता है, तो कैसे होगा, कैसे होगा? फिर वो जहाँ स्थित है, जिस शहर में, जिस ग्राम में, जिस नगर में, उसकी अपनी सीमाएँ हैं ग्रोथ करने की, उसके जो संसाधन है उनकी अपनी सीमा है। तो जब कभी भी हम vastu की दृष्टि से किसी केस को एनालाइज करेंगे, एनालिसिस करेंगे, तो हमें एक पूरे बड़े परिदृश्य में, बड़े परिप्रेक्ष्य में उसको देखना चाहिए कि इसकी जीवन में जो कठिनाई आई है, समस्या आई है, उसका मूलभूत कारण vastu है भी या नहीं है। मान लो कोई स्ट्रक्चर है, घर है, उसमें वो वर्षों से रहता है, दस साल हो गए, पंद्रह साल हो गए, बीस साल हो गए, शुरू में ग्रोथ की, अब पंद्रह साल बाद घर में कोई स्ट्रक्चरल चेंजेस नहीं करा है और उसके जीवन में समस्या आ गई, तो हमको ये जानना समझना चाहिए कि उसका कारण क्या है। इसी तरह जब office है, factory है, industry है, तो हमको वो प्रोडक्ट कहाँ से आ रहा है, कितना कॉम्पिटिटिव वो खरीद पा रहा है, नहीं खरीद पा रहा है, क्या टेक्नोलॉजी चेंज हो गई। अब जैसे मान लो किसी समय कैसेट का व्यवसाय चलता था, ऑडियो कैसेट चलती थी, वीसीआर चलते थे, टेप रिकॉर्डर्स चलते थे, फ्लॉपी चलती थी, अब वो सब ऑब्सोलेट हो गए। वो धीरे धीरे करके वो सीडी भी, डीवीडी भी, अब वो टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई। फोटोग्राफी में बहुत सारे चेंजेस आए। तो ऐसे ही जिस factory में, industry में व्यक्ति कार्य करता है, उसको वैश्विक परिदेश परिप्रेक्ष्य में देखना होगा। गवर्नमेंट पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंग कि अभी क्या पॉलिसीज़ हैं, टैक्सेशन की क्या पॉलिसी है, तो ये पूरा जब अपन देख पाएंगे, समझ पाएंगे, उसको जान पाएंगे, उसके बाद यदि अपन उपचार करेंगे तो रिजल्ट में अपने सटीकता होगी। तो अभी तो एक हिंट के रूप में कहा कि व्यक्ति के जीवन में जो समस्या है उसके कई कारण होते हैं, उसमें से एक कारण vastu है। सारी समस्याओं में vastu ही एकमात्र कारण है, ये सोचना थोड़ा सा ठीक नहीं है। और अब अपन धीरे-धीरे ये जो विभिन्न प्रकार के दोष अपन देख रहे हैं, विशेष रूप से vastu से रिलेटेड, उसमें कुछ दोष हैं, उनका ट्रीटमेंट होगा। जैसे स्ट्रक्चरल जो दोष होता है उसका ट्रीटमेंट ना करते हुए वो स्ट्रक्चर का डिफेक्ट, स्ट्रक्चरल जो डिफेक्ट्स है उसको ठीक करना होगा। कोई कॉलम टूटा है, फटा है, कोई दीवार झुक रही है, कहीं गंदगी है, कहीं सीपेज है, तो वो दोष को दूर करना होगा। उसको हम कोई चीज़ लगाकर, कोई स्टोन कह लो, रत्न कह लो, जेम्स कह लो, और कोई चीज़ लगाकर वो बदबू का दोष नहीं जाएगा, वो स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स दूर नहीं होगा।
वो कलर का इफेक्ट दूर नहीं होगा। मान लो काला कलर कर रखा है, कहीं कोई दूसरा कलर कर रखा है, उसके कारण प्रॉब्लम है, तो हमें वो कलर ही चेंज करना होगा। तो बहुत से ऐसे vastu दोष अपन कह सकते हैं होते हैं कि उनमें उनको ठीक करना होगा। तो इसको अपन क्रमशः आगामी पाठ में इकाइयों में देखने का प्रयास करेंगे। आपके सुझाव आमंत्रित हैं कमेंट के रूप में, आप अपने विचार रख सकते हैं। अभी इतने ही कह के वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।